Hello students, welcome to the class. आज का हमारा जो टॉपिक है वो capacitor के, आज हम यहाँ पे capacitor के numericals यहाँ पे डिस्कस करेंगे। इससे पहले दो लेक्चर्स में हमने capacitor से संबंधित न्यूमेरिकल बेस्ड जो इतने भी मतलब जो भी हमारे पास टर्म्स यूज होने वाली हैं वो सारी हम यहाँ पे देख चुके हैं। सबसे पहला हम बात कर रहे हैं, जो मेरे पास पहला टाइप आने वाला है वो है ग्रुपिंग ऑफ capacitor. ठीक है, जो एग्जाम्पल है मेरे पास वो है based on grouping of capacitor. Allow, ठीक है, ग्रुपिंग ऑफ capacitor को यहाँ पे डिस्कस करते हैं। तो <clears throat> एक छोटा सा एग्जांपल लेकर के यहाँ पे देखते हैं। पहले मैं मान लिया कि ये कोई capacitor है और ये ट्रायंगुलर शेप में जुड़े हुए हैं, और ठीक है, ये कोई पॉइंट्स मान लिए, ये ए बी है। अब हमें यहाँ पे capacitance इसका कैलकुलेट करना है in between point A and point B. ठीक है, ये हमने मान लिया कि तीन माइक्रोफैराड का है और ये भी हमारे पास तीन माइक्रोफैराड का है और ये हमारे पास सिक्स माइक्रोफैराड। तो ए और बी पॉइंट के बीच अगर बात करें तो देखो यहाँ से यहाँ इस पॉइंट पर गए और यहाँ से यहाँ गए, तो ये जो capacitance है ये हमारे पास तीन और छः वाला, ये दोनों के दोनों एक दूसरे के साथ किस तरह से कनेक्टेड हैं, ये दोनों के दोनों कैसे हैं, सीरीज़ में कनेक्टेड हैं। तो मैं इसको आगे जो नेक्स्ट स्टेप रहेगा वो हम इस तरह से कुछ लिख सकते हैं कि इन दोनों का सीरीज़ कॉम्बिनेशन को सोल्व कर लेते हैं। तो सीरीज़ में जब capacitance होता है तो उसका इक्विवेलेंट capacitance कुछ इस तरह से जुड़ता है, one by C one plus one by C two, तो ये बन जाएगा one by three plus one by six और ये एल सी में आ गया सिक्स, ये हो जाएगा टू प्लस वन, ये हो जाएगा थ्री डिवाइडेड बाई सिक्स और सी जो इक्विवेलेंट हो जाएगा वो six divided by three that is two microfarad, है ना। तो इन दोनों का जो टोटल था वो हमारे पास आ गया टू माइक्रोफैराड। अब इससे आगे जो हमारे पास इसका जो नेक्स्ट फिगर बनेगा वो कुछ इस टाइप से बन जाएगा कि एक ऊपर वाला capacitor है वो हमारे पास बन गया ये, और नीचे वाला रह गया ये वाला, है ना, और ये वाला पॉइंट है ए और ये वाला पॉइंट है बी। अब ये टू माइक्रोफैराड वाला हो गया ये, इसको मैं लिख सकता हूँ क्या, ये जो capacitor है मेरे पास, ये तो है टू माइक्रोफैराड और ये capacitor है थ्री माइक्रो। दोनों के दोनों किस तरह से कॉम्बिनेशन में है? पैरेलल कॉम्बिनेशन में। पैरेलल कॉम्बिनेशन में है तो क्या हो जाएगा? तो जो इक्विवेलेंट capacitor रहेगा पैरेलल कॉम्बिनेशन में, वो डायरेक्ट सम के बराबर होता है C one plus C two. यहाँ से बन जाएगा टू माइक्रोफैराड का capacitor प्लस थ्री माइक्रोफैराड का capacitor, टोटल क्या हो जाएगा? फाइव माइक्रो, है ना। इस तरह से हमारे पास तो इसका जो टोटल हमारे पास है रेजिस्टेंस जो हो गई इस capacitor, वो क्या हो जाएगी? ये हो जाएगा फाइव माइक्रो। ठीक है, नेक्स्ट बात करते हैं, फॉर एग्जांपल सेकंड है मेरे पास ये capacitor है यहाँ पे और एक के बीच में यहाँ पे भी capacitor है, यहाँ पर भी capacitor और एक यहाँ, ठीक है। इनकी सभी की अपनी कोई वैल्यू है, लेते हैं कि यहाँ पे है सिक्स के बीच वाला है तीन माइक्रोफैराड का, यहाँ पे है मेरे पास दो माइक्रोफैराड और यहाँ पे फिर से छः माइक्रो, ठीक है। और ये वाला पॉइंट है ए और ये वाला पॉइंट है बी। अब ए और बी पॉइंट के बीच में टोटल capacitance क्या रहने वाली है वो हम यहाँ पे कैलकुलेट करेंगे, ठीक है। वन बाई वन सभी को सोल्व करके देखते हैं। पहले मैं ले लेता हूँ ये वाला capacitor और ये वाला, ये दोनों capacitor देखो दोनों के दोनों कैसे हैं, एक दूसरे के साथ सीरीज में है। इन दोनों का टोटल क्या हो जाएगा, सीरीज के अंदर ये इस तरह से जुड़ता है, ये हो गया one by six plus by six L C six, one plus one हो गया two, two divided by six, total जो सी हो जाएगा वो six divided by two that is three microfarad, three microfarad हो गया। अब इसका जो इक्विवेलेंट जो मेरे पास फिगर बनेगा वो मैं इस तरह से बना सकता हूँ कि इसको से।
ठीक है, ये तो था मेरे पास टू माइक्रोफैरेड पहले, ये मेरे पास था सिक्स माइक्रोफैरेड, ये मेरे पास था थ्री माइक्रोफैरेड, और ये ऊपर वाले दोनों का कॉम्बिनेशन आ गया, ये कितना आएगा थ्री माइक्रो। ठीक है, ये पॉइंट ए है और ये पॉइंट है। अब इससे नेक्स्ट स्टेप पे चलते हैं। इससे नेक्स्ट स्टेप पे जब हम चलेंगे तो हमारे पास देखो क्या देखने को मिल रहा है कि ये जो दोनों capacitance हैं ये वाले आते हैं, ये वाले क्या हैं एक दूसरे के साथ पैरेलल में है, वन बाई थ्री और वन, ये दोनों थ्री और थ्री दोनों पैरेलल में है, तो ये क्या होगा, इन दोनों का टोटल capacitance क्या हो जाएगा थ्री प्लस थ्री, ये मेरे पास कितना हो जाएगा यहाँ से सिक्स माइक्रोफैरेड हो जाएगा, है ना। तो यहाँ पे दोनों का कॉम्बिनेशन आ गया सिक्स माइक्रोफैरेड, सिक्स माइक्रोफैरेड यहाँ पे मैं यहाँ लिख रहा हूँ। तो ये मेरे पास जो इससे नेक्स्ट जो फिगर बनने वाला है वो कुछ इस तरह से बन जाएगा भाई कि ये वाला सिक्स माइक्रोफैरेड और ये वाला जो मेरे पास टू माइक्रोफैरेड है, ये तो दोनों सेम ही रहेंगे, इनमें तो कोई बदलाव आएगा नहीं, ठीक है। और ये जो ऊपर वाला था इसका टोटल कॉम्बिनेशन मेरे पास बन जाएगा सिक्स माइक्रोफैरेड, ठीक है। और ये वाला पॉइंट आ गया ए और ये वाला पॉइंट आ गया बी, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट ये वाला आया है। अब यहाँ पे देखो ये सिक्स माइक्रोफैरेड और ये सिक्स माइक्रोफैरेड दोनों कैसे हैं, एक दूसरे के साथ सीरीज में है, तो इनकी वजह से जो capacitance आएगा वो कितना आ जाएगा, वन बाई सी जुड़ता है, तो one by six plus one by six ये कितना हो जाएगा टू डिवाइडेड बाई सिक्स, और सी कितना हो जाएगा six divided by two, three microfarad. तो इन दोनों का कॉम्बिनेशन आ गया थ्री माइक्रोफैरेड, है ना। तो यहाँ से मैं इससे जो नेक्स्ट स्टेप पे मेरे पास फिगर बनेगा वो मैं यहाँ बना रहा हूँ, वो क्या बनेगा, ए और बी पॉइंट के बीच वाला तो सेम रहेगा टू माइक्रोफैरेड, और ये हो गया पॉइंट ए और ये आ गया पॉइंट बी, और इनसे ऊपर जो बनेगा मेरे पास वो रिजल्टेंट आ गया मेरे पास कितना, थ्री माइक्रोफैरेड। अब ये दोनों के दोनों जो capacitor हैं वो ए और बी पॉइंट के बीच की अगर बात करें तो दोनों के दोनों कैसे हैं, एक दूसरे से पैरेलल कॉम्बिनेशन। पैरेलल कॉम्बिनेशन में है तो दोनों का capacitance क्या बन जाएगा कि रिजल्टेंट जो सी आएगा वो पैरेलल में डायरेक्ट सम होता है, तो थ्री प्लस टू कितना हो जाएगा फाइव माइक्रो फैरेड। तो रिजल्टेंट जो सी आएगा वो कितना आ जाएगा मेरे पास फाइव माइक्रो फैरेड, ठीक है। ये जो फिगर था मेरे पास इसका जो टोटल capacitance आएगा कंबाइन सभी को जोड़ने के बाद वो आ रहा है मेरे पास फाइव माइक्रो।
ठीक है, तो फाइव माइक्रोफैराड यहाँ पे इस पूरे जो पहले वाला जो फिगर है मेरे पास, इस पूरे फिगर का, ये वाला, इस वाले पूरे फिगर का टोटल जो capacitance है वो आ गया मेरे पास फाइव माइक्रोफैराड। ठीक है, क्लियर है। इस तरह से जब भी कॉम्बिनेशन ऑफ पैरेलल के capacitor की बेस्ड कोई क्वेश्चन आपके पास एग्जाम में देखना है तो आप इस टाइप से इस टाइप तरह के numericals को सोल्व कर सकते हैं भाई। ठीक है, आगे बात करते हैं। नेक्स्ट जो टाइप आती है मेरे पास उसके बारे में डिस्कस करते हैं। एक अनदर टाइप का हम capacitor यहाँ पे कॉम्बिनेशन देखते हैं भाई। ठीक है, तो नेक्स्ट जो टाइप है मेरे पास उसकी बात करते हैं। थर्ड है मेरे पास। नेक्स्ट जो हमारे पास न्यूमेरिकल है वो हम यहाँ पे डिस्कस करते हैं। जो टाइप है न्यूमेरिकल का वो कुछ इस टाइप से है। ये पॉइंट ए है और ये है कोई पॉइंट बी। ठीक है, तो यहाँ से मेरे पास एक capacitor कनेक्टेड है, यहाँ भी एक capacitor कनेक्टेड है, एक capacitor यहाँ पे कनेक्टेड है और इस तरह से आगे कनेक्ट होते जाएँगे। ठीक है, बस इतने, मतलब फाइनाइट नंबर ऑफ capacitor है यहाँ पे। ठीक है, इनफाइनाइट की बात नहीं कर रहे अभी हम, अभी हम फाइनाइट नंबर ऑफ capacitor की बात कर रहे हैं। इस ये मान लिया मेरे पास नाइन माइक्रोफैराड है, ये भी नाइन माइक्रोफैराड है, ये भी नाइन माइक्रोफैराड है। ओके, ये आउटसाइड वाले सारे ही मेरे पास नाइन माइक्रोफैराड के capacitor हैं, ये वाला भी और ये वाला भी। और अंदर जो मेरे पास है इनसाइड में वो मैंने मान लिया कि ये सिक्स माइक्रोफैराड का है और ये भी सिक्स माइक्रो। ठीक है, आराम से इसको सोल्व कर सकते हो। देखो पहले तो ये तीनों के तीनों capacitor हमारे पास क्या है, सीरीज में है, तीनों capacitor सीरीज में है, तो इन तीनों का जो इक्विवेलेंट आएगा हमारे पास इन तीनों का, तो पहले इन तीनों का इक्विवेलेंट करके देखता हूँ मैं। तो वन बाई सी क्या हो जाएगा, one by nine plus nine plus nine that is three by nine, और capacitance सी हो जाएगा नाइन बाई थ्री। ठीक है, वन बाई सी था ना थ्री बाई नाइन, तो सी क्या हो जाएगा नाइन बाई थ्री और दैट इज़ थ्री माइक्रोफैराड, है ना। फिर हम इसका नेक्स्ट जो फिगर है वो किस तरह से बन जाएगा, इससे अगले वाला जो फिगर है इसका वो क्या बनेगा, ये हो गया नाइन माइक्रोफैराड, ये हो गया नाइन माइक्रोफैराड, और यहाँ पे मेरे पास ये बनेगा ऐसे कुछ।
ये ए पॉइंट है, ये बी पॉइंट है, ये हो गया सिक्स और ये हो गया सिक्स, ठीक है। ये नाइन माइक्रोफैराड के हैं, ये सिक्स का है, ये सिक्स का है, और ये कितना आ गया मेरे पास, थ्री माइक्रोफैराड का, ठीक है। अब ये दोनों के दोनों एक दूसरे के साथ कैसे होंगे, पैरेलल, तो इन दोनों को ऐड कर देंगे पैरेलल में। रिजल्टेंट सी जो होगा वो कितना हो जाएगा मेरे पास, six plus three that is nine microfarad, nine microfarad बन जाएगा ये, है ना। अब इसका नेक्स्ट जो फिगर बनेगा मेरे पास वो किस टाइप का बन जाएगा, कुछ ऐसा फिगर बनेगा, पहले ये वाला capacitor हो गया, फिर ये वाला हो गया, है ना, फिर नीचे वाला ये हो गया, यहाँ पे सिक्स माइक्रोफैराड का हमने ऐड कर दिया था ये वाला, फिर ये नाइन वाला हो गया। अब इन दोनों का कॉम्बिनेशन से एक नाइन माइक्रोफैराड का capacitor बन जाएगा, है ना। यहाँ पे भी नाइन माइक्रोफैराड का था, यहाँ पे भी नाइन माइक्रोफैराड का था, ये सिक्स माइक्रोफैराड का है, फिर ये नाइन माइक्रोफैराड का है, ये नाइन माइक्रोफैराड का है, ये पॉइंट ए है हमारे पास और ये पॉइंट है बी, ठीक है। तो इस तरह से अब इससे नेक्स्ट स्टेप पे चलते हैं। अब नेक्स्ट स्टेप पे क्या हो जाएगा, देखो नेक्स्ट स्टेप, स्टेप पे जब हम बात करेंगे तो वहाँ पे होगा क्या, ये वाले जो लास्ट वाले तीन capacitor हैं ये सारे के तीनों के तीनों नाइन माइक्रोफैराड के हैं, तीनों क्या हो जाएंगे एक दूसरे के साथ सीरीज में होंगे। तो इनका जो रिजल्टेंट होगा वो वन बाई सी की तरह जुड़ेगा, one by nine plus nine plus nine, तो वन बाई सी कितना हो जाएगा थ्री बाई नाइन, और सी capacitance हो जाएगा nine by three, that is three microfarad, ठीक है। इन तीनों का कॉम्बिनेशन करेंगे तो क्या आ जाएगा मेरे पास थ्री माइक्रोफैराड। तो नेक्स्ट जो फिगर बनेगा वो कुछ इस टाइप से बनेगा, नाइन माइक्रोफैराड, ये सिक्स माइक्रोफैराड, ये नाइन माइक्रोफैराड, और इन तीनों का कॉम्बिनेशन से बन गया मेरे पास ये थ्री माइक्रोफैराड का, है ना। ये सिक्स हो गया, ये मेरे पास नाइन था और ये भी नाइन माइक्रोफैराड है, ये वाला पॉइंट ए है और ये वाला पॉइंट बी है। अब ये दोनों जो capacitor हैं मेरे पास ये कैसे हो जाएंगे एक दूसरे के साथ पैरेलल में। अब इन दोनों को जोड़ देते हैं तो ये रिजल्टेंट क्या हो जाएगा यहाँ से कि जो पैरेलल वाले हैं उनका हो जाएगा six plus three nine microfarad, है ना। तो नेक्स्ट जो फिगर बनेगा मेरे पास वो क्या बनेगा, ये हो गया नाइन, इन दोनों का कॉम्बिनेशन से हो गया नाइन, ये हो गया नाइन और ये हो गया पॉइंट ए और ये हो गया पॉइंट बी। तो ये हो जाएगा nine microfarad, nine microfarad, nine microfarad, okay. ये हो गया हमारे पास रिजल्टेंट। अब ये जो तीनों capacitor हैं ये मेरे पास पैरेलल में है, तो रिजल्टेंट capacitance जो है वो वन बाई सी क्या हो जाएगा, one by nine plus nine और प्लस नाइन, रिजल्टेंट हो जाएगा three divided by nine, parallel combination का हो जाएगा nine by three, three three चार नाइन, और रिजल्टेंट जो capacitance आ जाएगा वो हो जाएगा थ्री माइक्रोफैराड। समझ रहे हो? तो यहाँ पे जो रिजल्टेंट capacitance मेरे पास आएगी वो हो जाएगी सभी की थ्री नाइन माइक्रोफैराड ओके क्या हो जाएगी? नाइन माइक्रोफैराड यहाँ पे resultant capacitance of the capacitor यहाँ पे निकल के आएगी, जो हमारे पास फिगर गिवन था उसका। ठीक है? ये वाला जो फिगर है जो स्टार्टिंग में हमें गिवन था, उस स्टार्टिंग फिगर का जो रिजल्टेंट capacitance है, वो निकल के आ गया है ये वाले का टोटल जो capacitance था, वो आ गया नाइन माइक्रोफैराड ठीक है? अब ये इस तरह से अगर आगे बढ़ा देते हैं, इसको इनफाइनाइट तक जाता तब भी देख समझ सकते हैं कि ये इतना ही आना था, नाइन माइक्रोफैराड ही आएगा। देखो इसका इसका सभी का टोटल तीन आ रहा था, सिक्स प्लस थ्री नाइन, फिर इसका सभी का टोटल थ्री आ रहा था, सिक्स थ्री नाइन, फिर इन तीनों का कंबाइन कर दिया था तो हमारे पास कितना आ गया था, थ्री नाइन नहीं आया मेरे पास, कितना आया ये लास्ट रिजल्टेंट मेरे पास क्या निकल के आया है, थ्री माइक्रोफैराड निकल के है ना, सॉरी इन मैंने गलती से बोल दिया था यहाँ पे। ये रिजल्टेंट जो है मेरे पास वो कितना निकल के आया था, थ्री माइक्रोफैराड निकल के आया था, ना कि नाइन, ये है थ्री माइक्रोफैराड। ओके, तो रिजल्टेंट हो जाएगा हमारे सभी कॉम्बिनेशन का थ्री माइक्रोफैराड। नेक्स्ट टाइप देखते हैं, नेक्स्ट टाइप के न्यूमेरिकल के किस टाइप के न्यूमेरिकल यहाँ से पूछे जा सकते हैं। नेक्स्ट टाइप पे चलते हैं अब हम। नेक्स्ट मेरे पास आता है टाइप नंबर फोर। ओके, तो यहाँ पे लिख रहा हूँ मैं, नेक्स्ट आ गया मेरे पास फोर्थ टाइप। फोर्थ टाइप में क्या कर रहा हूँ मैं, देखो एक capacitor मैंने ले लिया यहाँ पे, एक capacitor ले लिया यहाँ पे, और एक capacitor ले लिया यहाँ पे। ये पॉइंट है मेरे पास ए और ये वाला पॉइंट है मेरे पास बी। ठीक है, और अब इनको कंबाइन कर रहे हैं यहाँ से यहाँ और यहाँ से यहाँ। ठीक है, सभी का जो capacitance है वो सेम है, ये वाला भी सी है, ये वाला भी सी है और ये वाला भी सी है। ठीक है, अब इनको हम किस तरह से लिख सकते हैं, देखो इस पॉइंट बी पॉइंट के पास ही जाला ये वाला जो पॉइंट है इसके कोरस्पॉन्डिंग पोटेंशियल कितना हो जाएगा वी बी, और इस पॉइंट के कोरस्पॉन्डिंग पोटेंशियल कितना हो जाएगा वी ऑफ ए। ठीक है, अब ये वाला पॉइंट और ये वाला पॉइंट दोनों कैसे रहेंगे, एक दूसरे के साथ है पैरेलल में रहने वाले हैं। ठीक है, यानी कि जितना पोटेंशियल यहाँ पे रहेगा उतना ही पोटेंशियल इस पॉइंट पे रहने वाला है, और जितना पोटेंशियल इस पॉइंट पे रहेगा उतना ही पोटेंशियल इस पॉइंट के ऊपर रहने वाला है। तो इन दोनों को मैं क्या करूँगा, देखो इसको मैं थोड़ा सा रीअरेंज करके कुछ इस टाइप से बना सकते हैं। बढ़िया, ये हो गया मेरे पास, यहाँ पे हो गया पॉइंट ए और यहाँ पे हो गया पॉइंट बी, ठीक है। तो ये इस तरह से हम इसको थोड़ा सा रीअरेंज कर सकते हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पे पोटेंशियल हो जाएगा we of B और इस पॉइंट पे पोटेंशियल हो जाएगा we of ए। आप देख सकते हैं ये कुछ ऐसा ही बनेगा और सभी के कोरस्पॉन्डिंग जो capacitance रहने वाला है वो सी ही रहने वाला है, ठीक है। तो यहाँ से तीनों के तीनों capacitor जो है मेरे पास पैरेलल के अंदर हो गए, तो रिजल्टेंट capacitor क्या हो जाएगा सी, वो डायरेक्ट सम हो जाएगा C plus C plus C, that is three times of C, ठीक है। तो ये हो गया इसका आंसर। तो इस टाइप के अगर न्यूमेरिकल आते हैं तो आप आराम से बिल्कुल आसानी से इनको सॉल्व कर सकते हैं भाई, ठीक है। अब दूसरी बात करता हूँ मैं, एक अनदर टाइप ऑफ न्यूमेरिकल यहाँ पे देखने को मिल रहा है, वो हम यहाँ पे बता देते हैं अभी। नेक्स्ट मेरे पास एक टाइप लेके आ रहा हूँ मैं, ठीक है। इसमें देखिए मेरे पास क्या है, टाइप की शेप एक, और इस पॉइंट पे एक capacitor लगा दिया, ये भी एक capacitor लगा, ये पॉइंट मैंने ले लिया ए और ये पॉइंट मैंने लिया बी, ठीक है। तो अब देखो यहाँ से होगा क्या, इसकी कैपेसिटेंसी है, इसकी कैपेसिटेंसी है, इसकी कैपेसिटेंसी है। अब इस बी की वजह से यहाँ पे पोटेंशियल डिफरेंस जो पोटेंशियल जो है वो वी बी हो गया, इस कॉर्नर पे पोटेंशियल हो गया वी बी, इस पॉइंट पे हो गया वी बी। अब इस ए की वजह से यहाँ पे जो पोटेंशियल है वो we of ए ही रहने वाला है। इस ए की वजह से यहाँ पे जो पोटेंशियल डेवलप होगा वो we of ए ही रहेगा, यानी कि इस capacitor के कोरस्पॉन्डिंग हमारे पास जो है वो पोटेंशियल डिफरेंस जो है वो वी, यहाँ पे कोई भी पोटेंशियल डिफरेंस नहीं रहने वाला है ना। तो वी जो पोटेंशियल डिफरेंस है वो कितना हो जाएगा, यहाँ पे जीरो हो जाएगा, यानी कि इस capacitor को हम यहाँ से रिमूव कर सकते हैं। तो जो रीअरेंज करने के बाद जो नया हमारे पास फिगर बनने वाला है वो कुछ इस टाइप का फिगर बन जाएगा।
ये वाला, ठीक है, ये बी पॉइंट है और ये ए पॉइंट है। तो यहाँ पे पोटेंशियल हो गया we of ए, यहाँ पे पोटेंशियल हो गया we of B. अब दोनों के दोनों capacitor हो जाएंगे हमारे पास पैरेलल के अंदर, और पैरेलल के अंदर जो डायरेक्ट कॉम्बिनेशन होता है सी प्लस सी, यानी कि ट्वाइस ऑफ सी क्या हो जाएगा इसका आंसर, ठीक है। तो इस तरह से जब किसी भी capacitor के कॉरस्पॉन्डिंग हमारे पास पोटेंशियल डिफरेंस जीरो हो जाए तो हम उस capacitor को क्या कर सकते हैं, रिमूव कर सकते हैं अभी। तो ये एक नेक्स्ट टाइप था। अब इससे थोड़ा सा नेक्स्ट टाइप पे चलते हैं। अगर कुछ इस टाइप का आता है तो आप देखते रहना। पोटेंशियल डिफरेंस आप देख लेना कि पोटेंशियल उसके कॉरस्पॉन्डिंग दोनों एंड पॉइंट पे पोटेंशियल क्या है वो चेक कर लेना, उससे बहुत सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगे ना। तो नेक्स्ट देखता हूँ मैं यहाँ पे, नेक्स्ट है टाइप सिक्स। ये कोई capacitor है यहाँ पे, इसके कॉरस्पॉन्डिंग एक capacitor हो गया मेरे पास यहाँ पे, और यहाँ पे मैंने एक capacitor और लगा, ठीक है। ये ए पॉइंट है और ये बी पॉइंट है, ये हो गया सी, ये हो गया सी, ये हो गया सी, तीनों को कॉरस्पॉन्डिंग हमारे पास पोटेंशियल आ गया है ना। तो अब इसके कॉरस्पॉन्डिंग देखो पोटेंशियल चेक करते हैं। देखो इस पॉइंट पे पोटेंशियल क्या हो जाएगा, we of ए, इस पॉइंट पे पोटेंशियल हो जाएगा we of ए, इस पॉइंट पे पोटेंशियल हो जाएगा we of B, इस पॉइंट पे पोटेंशियल हो जाएगा we of B. अब देखो इस पहले वाले capacitor की बात करें तो एक सिरा तो we of ए से कनेक्टेड है, दूसरा सिरा we of B से। बीच वाले कनेक्टर की, की बात करें तो एक सिरा we of ए से कनेक्टेड है, एक है we of B से। नीचे वाले का भी देखें तो इसी तरह से है। तो हम इसको रीअरेंज करके कुछ इस तरह से लिख सकते हैं कि ये तो ए पॉइंट हो गया, अब इसके कॉरस्पॉन्डिंग एक capacitor हो गया यहाँ, एक capacitor हो गया यहाँ और एक capacitor हो गया यहाँ। कुछ इस तरह से लिख सकते हैं। ये ए पॉइंट है और ये है बी, ठीक है। और मैं ये वाला कलर भी मतलब ये हो गया सी सी सी, ठीक है। और क्या बन जाएगा, इस पॉइंट को मैं we of ए और इसको we of B लिख सकता हूँ, है ना। सेम है, सेम बात है ये, ठीक है। अब तो अब यहाँ से बिल्कुल स्पष्ट हमें नज़र आ रहा है कि ये तीनों के तीनों capacitor क्या हैं, पैरेलल कॉम्बिनेशन में है। तो पैरेलल कॉम्बिनेशन में रिजल्टेंट क्या हो जाएगा, वन बाई नहीं सॉरी सीरीज में होता है ये, पैरेलल में क्या होता है डायरेक्ट सम। तो सी क्या हो जाएगा, C plus C plus C parallel combination में, तो रिजल्टेंट आ जाएगा मेरे पास थ्री टाइम्स ऑफ सी। तो ये हो जाएगा इसका आंसर, ठीक है। थ्री टाइम्स ऑफ सी क्या हो जाएगा इस टाइप के कॉम्बिनेशन के अंदर हमारे पास आंसर, ठीक है। अगली टाइप देखते हैं, बिल्कुल आराम से मज़े लेकर के पढ़ो, आराम से समझो, चीज़ों को समझ में नहीं आ रहा तो फिर से एक बार रिवाइज करके थोड़ा सा बैक करके भी देख सकते हो आप, ठीक है। आराम से, बिल्कुल आराम से समझो, कुछ भी समझ में नहीं आ रहा तो दोबारा कमेंट सेक्शन में आप डाल दो, मैं बिल्कुल अच्छे से बिल्कुल आराम आराम से इसको समझाऊंगा, समझाने के लिए है यहाँ पे, ठीक है। तो आप अच्छे से चीज़ों को समझिए, अच्छे से देखिए, जहाँ पर भी आपको कन्फ्यूज़न नज़र आ रहा है तो वहाँ वहीं हमें बार बार पूछे, कितनी बार भी पूछे आप, हम उसको सॉल्व करके बताएँगे, ठीक है। नेक्स्ट टाइप पे बात कर रहा हूँ। नेक्स्ट जो टाइप है मेरे पास वो कुछ इस टाइप से है, थोड़ा सा हाँ ये बना देता हूँ मैं फिगर। यहाँ एक capacitor मैंने लगा दिया है, एक capacitor मैंने यहाँ पे लगा दिया है, ठीक है। समझने पे ध्यान दो भाई, समझने पे, ताकि अगर इस टाइप से ना आकर के कुछ अलग टाइप से भी अगर हमारे पास आता है तो हम उसको आराम से सोल्व कर पाएँ, तो थोड़ा सा ध्यान दीजिए आप, ठीक है। ये हो जाएगा मेरे पास, ये हो गया मेरे पास पॉइंट ए और ये हो जाएगा मेरे पास पॉइंट बी। ये capacitor सी है, ये भी सी है और ये भी सी है और ये भी सी है, ठीक है। मैंने अभी बताया था कि पहले आप पोटेंशियल देख लीजिए, पोटेंशियल क्या हो जाएगा। देखो इस पॉइंट के कोरस्पॉन्डिंग और इस पॉइंट के कोरस्पॉन्डिंग अगर बात करें तब भी हमारे पास पोटेंशियल we of ए ही रहेगा, है ना। और यहाँ पर पोटेंशियल रहेगा we of ए, ठीक है। इस पॉइंट पे हम कुछ कह नहीं सकते। और इस पॉइंट पे पोटेंशियल रहने वाला है we of B और इस पॉइंट पे भी पोटेंशियल रहने वाला है we of B, ठीक है। तो ये कुछ इस तरह से हमारे पास बन जाएगा। अब देखो ए और बी जो है वो किस किस पॉइंट के बीच में कनेक्टेड है वो आप देखिए, है ना। तो हम देखेंगे इसका, मैं थोड़ा सा इक्विवेलेंट capacitor का इक्विवेलेंट फिगर मैं यहाँ पे बना रहा हूँ कि ये यहाँ पे we of ए है और यहाँ पे we of B है, है ना। तो ये वाला मैं capacitor ले लेता हूँ पहले, तो ये वाला पॉइंट हो गया और ये capacitor हो गया सी और ये हो गया, ये पॉइंट हो गया मान लो ए पॉइंट और ये पॉइंट हो गया बी, यानी कि we of ए यहाँ पे है, we of B यहाँ पे कोरस्पॉन्डिंग है, है ना। तो और क्या बन जाएगा यहाँ से, यहाँ से मेरे पास बन रहा है कि ये वाला जो capacitor है, ये वाला, इसको मैंने दर्शा दिया यहाँ पे कि ये वाला capacitor बन गया ये, ठीक है। और इस पॉइंट को इस पॉइंट से मिला देंगे तो ये वाला capacitor बन गया मेरे पास, ये वाला जो capacitor है ये बन गया यहाँ पे, इस तरह से बन गए, बच गया ये वाला capacitor. तो इस वाले capacitor को मैं कहाँ जोड़ देता हूँ, इस वाले capacitor को मैंने यहाँ जोड़ दिया।
ठीक है, अब देखो ये इसका इक्विवेलेंट बन गया। ठीक है, तो इसका इक्विवेलेंट अगर ये इसको हम देख के चलें, ये इसका इक्विवेलेंट हो गया, तो ये दोनों capacitor हैं, ये दोनों क्या हो जाएंगे एक दूसरे के पैरेलल में, और पैरेलल कॉम्बिनेशन में क्या होता है, डायरेक्ट सम हो जाएगा। तो इसका जो नेक्स्ट फिगर बनेगा मेरे पास वो क्या बन जाएगा, वो कुछ इस तरह से बनेगा कि ये तो हो जाएगा capacitor यहाँ पे और ये हो गया capacitor यहाँ पे, इसका capacitance हो गया टू सी और एक capacitor बन गया यहाँ पे। थोड़ा सा पेन में अलग ले लेता हूँ अच्छे से समझ में आए। ये हो गया सी, ये हो गया सी, ये पॉइंट हो गया वी ऑफ ए और ये हो गया वी ऑफ बी। ठीक है, ऐसा ही कुछ है। ठीक है, इस तरह से कनेक्टेड हो गया हमारे पास, क्योंकि ए और बी पॉइंट के बीच में पोटेंशियल हमें चेक करना था। मान लेते हैं कि ये पॉइंट ए है जिसकी कॉरस्पॉन्डिंग पोटेंशियल ए है और ये पॉइंट है बी, इन दोनों के बीच हमें ये चेक करना है। अब देखो ये वाला टू सी और ये वाला सी दोनों कैसे होंगे सीरीज में, तो इनका रिजल्टेंट क्या हो जाएगा, one by C is equal to one by two C plus one by C. Resultant हो गया टू सी, ये हो गया वन प्लस टू और ये हो जाएगा कितना, two C divided by three, यानी कि two by three times of C हो जाएगा, है ना। तो रिजल्टेंट capacitor इसका एक नेक्स्ट फिगर मैं इधर बना रहा हूँ कि नेक्स्ट जो रिजल्टेंट फिगर बनेगा वो किस टाइप से बनेगा। ए पॉइंट और बी पॉइंट के बीच का capacitor तो हो गया सी, जिसका ये पॉइंट है, ठीक है, और इन दोनों पॉइंट के बीच में एक capacitance जो रिजल्टेंट बनने वाला है उसका capacitance हो गया टू सी बाई थ्री। अब ये दोनों हो गए पैरेलल में, और पैरेलल में कैसे जुड़ता है वो हम जोड़ लेंगे कि पैरेलल में जुड़ेगा C is equal to two C by three plus C, तो ये कितना हो जाएगा टू प्लस थ्री फाइव, तो फाइव सी बाई थ्री ये हो जाएगा टोटल जो capacitance आने वाला है। तो फाइव सी बाई थ्री हमारे पास जो पहले वाला जो फिगर था उसका जो रिजल्टेंट capacitance है इस वाले फिगर का वो कितना हो जाएगा five by three times of C, ये हो जाएगा resultant capacitance of the capacitor. ठीक है, अच्छे से समझ लीजिए इसको। सिर्फ हमने पहले क्या किया, हर एक पॉइंट का पोटेंशियल लिख लिया, जिस जिस पॉइंट का पोटेंशियल हमें पता था। इस पॉइंट के बारे में मैं कुछ नहीं पता था तो इसके बारे में हमने कुछ नहीं लिखा, यहाँ पे हमने कुछ नहीं लिखा। तो ये दोनों पैरेलल में हो गए, इन दोनों को पैरेलल में करने के बाद इनको हमने कैलकुलेट कर लिया, ठीक है। और ये सारे इस तरह से हम इस टाइप के न्यूमेरिकल को सोल्व कर सकते हैं भाई। इस टाइप का न्यूमेरिकल अगर जब भी एग्जाम में आएगा तो आप इस तरह से इनको सोल्व कर लेंगे, ठीक है।
ओके, तो ये थे हमारे पास type of numericals based on the capacitor, ठीक है। अब नेक्स्ट जो टाइप आता है मेरे पास वो आता है व्हीटस्टोन, व्हीटस्टोन ब्रिज जो बनाते हैं ना capacitor. तो व्हीटस्टोन अगर बनाते हैं, ब्रिज बनाते हैं, तो उसमें किस टाइप से हम यहाँ पे capacitance कैलकुलेट करेंगे। तो व्हीटस्टोन कब बनेगा, नेक्स्ट आता है मेरे पास, वो आता है व्हीटस्टोन, ठीक है। इस व्हीटस्टोन ब्रिज रेजिस्टेंस में पढ़ा था ना हमने, तो उसी के बेस पे न्यूमेरिकल है ये, ठीक है। तो अब देखो ये हमारे पास आ गया capacitor C वन, ठीक है, और ये capacitor आ गया मेरे पास कोई सी टू, और ये मेरे पास आ गया नेक्स्ट, और एक capacitor मेरे पास यहाँ लगा दिया मैंने, और एक capacitor मैंने यहाँ लगा दिया। इसको मैंने नाम दे दिया सी थ्री, इसको नाम दे दिया सी फोर, और ये क्या हो जाएगा फिर सी फाइव, ठीक है। और यहाँ से कनेक्टेड हो गया पॉइंट बी, ये हो गया पॉइंट ए, ठीक है। तो अब देखो इसको मैं थोड़ा सा रीअरेंज करके व्हीटस्टोन ब्रिज जो हम रेजिस्टेंस के केस में व्हीटस्टोन ब्रिज बनाते थे वो टाइप से हम बना सकते हैं। यहाँ से क्या कि ये capacitor जोड़ दिया मैंने इधर, एक capacitor जोड़ दिया मैंने इधर, एक बीच में जोड़ दिया है ना, और एक क्या होता है ये इस तरह से जोड़ दिया, और एक मैंने इधर जोड़ दिया, यहाँ पे capacitor है, ठीक है। और ये हो गया पॉइंट बी और ये हो गया पॉइंट ए, ठीक है। ये हो गया सी वन और ये हो गया सी टू, ये हो गया सी थ्री, ये हो गया सी फोर और ये हो गया सी फाइव, है ना। तो व्हीटस्टोन ब्रिज के अंदर हमने देखा था रेजिस्टेंस के केस में कि अगर capacitance R one by R two is equal to हो जाए R three by R four के, तो यहाँ पे जो रेजिस्टेंस होता था उसको हम रिमूव कर सकते थे, यानी कि उसकी वैल्यू हम यहाँ पे जब इसको सॉल्व करेंगे तो उसकी वैल्यू हम यहाँ पे नहीं ऐड करेंगे, है ना, उसकी कोई ज़रूरत यहाँ पे महसूस नहीं होती है। तो capacitor के केस में भी हम ऐसा ही करेंगे कि अगर ये इस कंडीशन को फॉलो कर दे कि C one by C two जो है वो इक्विवेलेंट हो जाए C three by C four के, तो उस केस में हमारे पास ये वाला जो capacitor है सी फाइव, then तो हम सी फाइव को क्या कर सकते हैं, रिमूव कर सकते हैं यहाँ से, ठीक है। सी फाइव को यहाँ से क्या कर सकते हैं, रिमूव कर सकते हैं।
तो जो इक्विवेलेंट capacitance जो रहने वाला है उस केस में हमारे पास वो इक्विवेलेंट capacitance जो है वो किस टाइप से बन जाएगा कि जो ए और बी पॉइंट के बीच जो रिजल्टेंट capacitance आएगा वो क्या बनेगा, वो बनेगा C one C three divided by C one plus C two, और इसको ऐड कर देंगे किसमें, C three C four, C one C two है ये यहाँ पे, C one C two divided by C one plus C two plus क्या हो जाएगा C three plus C four, ठीक है ना। तो यहाँ से देखो सी वन सी टू ये वाला रिमूव हो गया, ये वाला तो रिमूव हो जाएगा, तो ये इसको तो कैलकुलेट करेंगे नहीं, तो सी वन सी टू क्या हो जाएगा सी सीरीज में, और सी थ्री सी फोर हो जाएंगे सीरीज में। तो सी वन सी टू का सीरीज क्या बनेगा, one by C one plus one by C two, तो ये क्या बन गया C one C two divided by C one plus C two, one by C, और ये सी क्या हो जाएगा C one plus C two divided by C one C two, है ना। तो ये वाला बन गया पहले का, और दूसरे का क्या बन जाएगा ये वाला, और ये दोनों एक दूसरे के साथ क्या हो जाएंगे पैरेलल में, तो पैरेलल में हो जाएगा तो अपोजिट का सम इसमें ऐड हो जाएगा। तो रिजल्टेंट capacitance जो आने वाला है हमारे पास वो कुछ इस टाइप का रिजल्टेंट capacitance जो है वो ये वाली टर्म हमारे पास देखने को मिलेगी। व्हीटस्टोन ब्रिज अगर हमारे पास बना रहा है और व्हीटस्टोन ब्रिज की जो कंडीशंस हैं उन कंडीशंस को अगर यहाँ पे फॉलो किया जा रहा है तो उस केस में हमारे पास जो रिजल्टेंट capacitance है वो कुछ इस टाइप के रिजल्ट यहाँ पे देखने को मिलने वाले हैं। ओके, नेक्स्ट टाइप देखते हैं, कुछ एग्जांपल्स देख लेते हैं व्हीटस्टोन ब्रिज के बेस्ड, ठीक है। व्हीटस्टोन ब्रिज से संबंधित कुछ एग्जांपल यहाँ पे देखते हैं अब हम। फर्स्ट जो टाइप है मेरे पास वो आ रहा है ये capacitor है, यहाँ पे ये capacitor जुड़ा हुआ है और ये है पॉइंट बी और ये है पॉइंट ए, ठीक है। इस टाइप से है हमारे पास सारे के सारे जो capacitor हैं सभी की जो capacitance है वो है सी, ठीक है। ये भी सी है, ये भी सी है, सारे के सारे सी हैं, ठीक है। यहाँ पे भी capacitance सी है, यहाँ पे भी, सभी की capacitance सेम है। तो यहाँ पे देखो अगर कुछ समय के लिए मैं इस वाले एरिया को भूल जाऊं, ठीक है, यानी कि ये तीनों capacitor, अगर मैं यहाँ से तीनों, ये तीनों के तीनों capacitor हटा दूं तो ये पांच जो capacitor हैं ये व्हीटस्टोन ब्रिज की कंडीशन को सेटिस्फाई कर रहे हैं, यानी कि ये जो बीच वाला जो capacitor है ये रिमूव हो जाएगा यहाँ से, है ना, ऐसा कुछ बन सकता है। तो इस वाले को मैं यहाँ से रिमूव कर सकता हूँ, इस केस के अंदर, है ना? और सिमिलरली अगर मैं इन दोनों, इन तीनों को भूल जाऊँ कुछ समय के लिए तो ये वाले जो पाँच है, ये भी व्हीटस्टोन ब्रिज की कंडीशन को सेटिस्फाई कर रहे हैं। यानी कि जब ये व्हीटस्टोन ब्रिज की कंडीशन को सेटिस्फाई कर रहे हैं तो ये वाला capacitance भी रिमूव किया जा सकता है और ये वाला capacitance भी रिमूव किया जा सकता है। तो रिजल्टेंट यानी कि इसका जो सिमिलर हमारे पास इक्विवेलेंट अगर मैं फिगर बनाना चाहूँ तो कुछ इस टाइप का फिगर मेरे पास बन सकता है। है ना? तो ये हो गया मेरे पास पॉइंट ए, ये हो गया बी, ये सभी की capacitance हो गई। तो ये वाला जो फिगर है ये इसका इक्विवेलेंट capacitance, इक्विवेलेंट फिगर हो जाएगा, है ना? अब ये तीनों के तीनों एक दूसरे के साथ क्या है, सीरीज में है, तो ऊपर वाले भी और नीचे वाले भी। रिजल्टेंट capacitor क्या हो जाएगा, one by C is equal to one by C plus one by C plus one by C, ये कितना हो जाएगा थ्री बाई सी, और रिजल्टेंट सी कितना हो जाएगा सी डिवाइडेड बाई थ्री। तो ये सी डिवाइडेड बाई थ्री ऊपर आ जाएगा और सी डिवाइडेड बाई थ्री नीचे आ जाएगा। तो इससे नेक्स्ट जो फिगर बनेगा वो कुछ इस टाइप से बनेगा कि एक capacitor तो यहाँ आ गया और एक capacitor यहाँ आ गया, इसकी भी capacitance है सी बाई थ्री, इसकी भी capacitance है सी बाई थ्री। ये पॉइंट आ गया ए और ये पॉइंट आ गया मेरे पास बी, ठीक है। अब दोनों को ऐड कर दीजिए, रिजल्टेंट जो पैरेलल में हो गया अभी है, और पैरेलल में क्या होता है, डायरेक्ट सम होता है, तो रिजल्टेंट capacitance क्या हो जाएगा C divided by three plus C divided by three, तो twice of C divided by three, this is the capacitance of this whole figure. इस वाले फिगर की रिजल्टेंट capacitance हो जाएगी twice of C divided by three, ठीक है। तो ये यहाँ पे resultant capacitance of that capacitor यहाँ पे बन जाएगा। नेक्स्ट टाइप पे चलते हैं। अब मैं इसको थोड़ा सा इनफाइनाइट तक लेके जा रहा हूँ, ठीक है, थोड़ा सा आगे बढ़ा रहा हूँ। जब हम इसको बढ़ा आगे बढ़ा करके अगर थोड़ा इनफाइनाइट ले जाए ना, मैं इनफाइनाइट नंबर ऑफ capacitor इसमें ऐड कर दें, तब क्या बनेगा। तो देखिए सेकंड जो टाइप है मेरे पास उसका मैं फिगर बना रहा हूँ यहाँ पे, क्या बनेगा, ये कोई ए पॉइंट है, यहाँ पे मैंने capacitor जोड़ दिया, और ये कोई है पॉइंट बी, ये है ए पॉइंट, ये है बी, और एक capacitor जोड़ दिया मैंने यहाँ पे, ठीक है। इस तरह से एक capacitor जुड़ेगा यहाँ पे, सॉरी एक capacitor मैंने जोड़ दिया यहाँ, एक जोड़ दिया यहाँ, ठीक है। फिर अगेन एक जोड़ दिया यहाँ, एक जोड़ दिया यहाँ, और फिर इस तरह से मैंने क्या किया, मैं इसको आगे बढ़ा के ले गया इनफाइनाइट तक, ठीक है। यानी कि इनफाइनाइट नंबर ऑफ capacitor यहाँ पे जुड़े हुए हैं, और ये जो ऊपर वाले जुड़े हुए हैं ये है सी वन, यानी कि इनकी capacitance सेम है सी वन, और जो ये बीच में नीचे जुड़े हुए हैं इनकी capacitance है सी टू।
ठीक है, और यहाँ इस तरह से इनफाइनाइट नंबर ऑफ capacitance यहाँ पे जुड़े हुए हैं। तो देखो हम क्या कर सकते हैं यहाँ पे, अगर किसी भी पॉइंट से इसको तोड़ना की कोशिश, तोड़ने की कोशिश करें, किसी भी पॉइंट से अगर बात करें, मैं किसी भी पॉइंट पे मान लो इनफाइनाइट पे जाकर के या कहीं पर भी बात करें, मान लेते हैं यहाँ से मैंने इसको ब्रेक कर दिया इस पॉइंट से और इस पॉइंट से, तो ये जब इस पॉइंट से और इस पॉइंट से तोड़ेंगे तब भी आगे वैसा ही बनेगा जैसे पीछे है, है ना। फिर अगर इस पॉइंट से तोड़ देंगे तब भी वैसा ही बनेगा, कोई और आगे चक चल के चल तोड़ देंगे तब भी वैसा ही बनेगा, है ना। तो इक्विवेलेंट capacitance है वो इस टाइप से ही बनेगा। तो रिजल्टेंट देखो मैंने क्या किया, मैंने यहाँ से इस पॉइंट से इसको तोड़ने की कोशिश करी और मैंने मान लिया कि ये जो है, ये जो इनफाइनाइट तक बनने वाला है, इसको मैंने कोई नाम दे दिया resultant capacitance C of R. सबको जोड़ देंगे तब भी ऐसा ही बनेगा। ये सी ऑफ आर बना दिया मैंने कोई भी, तो इसके इक्विवेलेंट मैंने एक फिगर यहाँ पे ड्रॉ कर रहा हूँ मैं नीचे। ये capacitor हो गया पहला, ये हो गया कोई दूसरा, ये पॉइंट ए है, ये बी है, और ये सब जोड़ जाड़ के एक capacitor बन गया। मैंने कोई भी नाम दे दिया उसको C of R, resultant capacitance, ठीक है। तो देखो ये सी ऑफ आर इस सी ऑफ टू के साथ में क्या है, पैरेलल के अंदर है। पैरेलल में होगा तो रिजल्टेंट capacitance क्या हो जाएगा, डायरेक्ट सम। तो इसका इक्वल इससे आगे जो स्टेप में, नेक्स्ट स्टेप में जो बनेगा वो कुछ इस टाइप से बन जाएगा। अ, यहाँ पे एक capacitance और ये हो गया पॉइंट ए, ये हो गया बी, ये हो गया सी ऑफ ए, और इसको मैं लिख सकता हूँ C two plus C R, है ना। अब ये वाला और ये वाला दोनों हो गए सीरीज में। अब इनको सीरीज में ऐड कैसे करते हैं, वन बाई करके। तो रिजल्टेंट आगे जो इससे नेक्स्ट स्टेप आएगा वो रिजल्टेंट क्या बनेगा कि इनको सीरीज में जोड़ दीजिए, तो one by C is equal to one by C of A plus one by C of two और सी ऑफ आर। तो रिजल्टेंट क्या बन जाएगा, C two plus C R plus C A divided by C A multiply C two plus C R, ये हो जाएगा वन बाई सी, ठीक है। और इससे आगे मैं थोड़ा सा लिख देता हूँ यहीं पे, यानी कि capacitance सी जो बनेगा वो बनेगा C of A C two plus C R, और ये बन जाएगा C two plus C R plus C of A, ठीक है। ये हो गया total capacitance between A and B, ठीक है। तो इस तरह से अगर हम जैसे पहले हमने किया था कि इनफाइनाइट नंबर ऑफ जोड़ के हमने क्या मान लिया था उसको सी ऑफ आर, कोई भी सी ऑफ आर मानना था, तो ये सारा का सारा capacitance सी ऑफ आर के बराबर ही आना चाहिए, है ना। तो यानी कि ये जो टोटल बनेगा हमारे पास सी ऑफ ए बी जो आया है वो किसके बराबर आ जाएगा, सी ऑफ आर के बराबर ही आएगा। ये वाला, ये वाला किसके बराबर आ जाएगा, सी ऑफ आर के बराबर ही आएगा। अब इसको सोल्व कर लेते हैं, ठीक है।
सोल्व करेंगे तो कैसे आएगा देखो, सी ऑफ आर के बराबर आएगा ये। अब इसको राइट हैंड साइड में मल्टीप्लाई कर देते हैं, ये नीचे वाली टर्म है, इसको सी ऑफ आर से मल्टीप्लाई कर देते हैं। यहाँ पे क्या है, सी ऑफ ए बी है वो सी ऑफ आर के इक्विवेलेंट है, तो इसको राइट हैंड साइड में मल्टीप्लाई करेंगे तो इधर लेफ्ट में बचेगा C of A C two plus C R that is equal to C of R multiply में क्या हो जाएगा, C two plus C R plus C A. नीचे वाली टर्म जब राइट हैंड साइड में ले जाएंगे तो ऊपर चली जाएगी सी आर के साथ मल्टीप्लाई, तो ये बन गया C A C two plus C A C R that is equal to C R C two C R का स्क्वायर और C R into C of A, ठीक है। C A C R C A C R इधर भी है इधर भी है, दोनों कैंसिल आउट हो गए। इस वाली टर्म को इधर ले जाओ, क्या बन जाएगा, सी ऑफ आर का square plus C R C two, ये वाली टर्म इधर जाएगी तो माइनस हो जाएगी, minus of C A C two that is equal to zero, ठीक है। अब ये एक क्या बन गया हमारे पास, क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन गई है ना, सी आर में, सी आर की फॉर्म में, यानी कि ये एक इक्वेशन इस टाइप से बन गई, X square plus some constant मान लेते हैं ए एक्स और minus of constant A B, ठीक है, that is equal to zero. इसके हम सॉल्यूशन कैसे निकालते हैं, minus of B plus minus under root B square minus four A C divided by two A, ये सॉल्यूशन होता है इसका, ठीक है। तो ये सॉल्यूशन मैं इस इक्वेशन के निकालता हूँ, तो इसके सॉल्यूशन क्या हो जाएगा, सी ऑफ आर किसके बराबर हो जाएगा, माइनस ऑफ बी, बी की जगह क्या है सी टू, तो minus of C two plus minus under root क्या हो जाएगा, बी स्क्वायर, बी स्क्वायर क्या है C square, C square minus four A C, A की जगह टर्म, टर्म क्या है वन और सी क्या है सी वन सी टू, ठीक है, ये सी टू है, और डिवाइडेड बाई टू ए, तो पूरे के डिवाइड में आ गया मेरे पास टू, ठीक है, कुछ इस तरह से आएगा, समझ में आ रहा है ना अच्छे से। अब देखो इसके सॉल्यूशंस क्या आ जाएंगे, मैंने क्या किया यहाँ पे माइनस ऑफ सी टू, अब मैं यहाँ से सी टू कॉमन आउट ले रहा हूँ, यहाँ से सी टू कॉमन आउट लेंगे तो क्या हो जाएगा, सी टू बाहर आ गया, ठीक है, यहाँ स्क्वायर था तो यहाँ भी स्क्वायर बाहर लेंगे, एक सी टू है तो एक डिवाइड में चला जाएगा, तो one minus four C one by C two, और सारे के डिवाइड में क्या है मेरे पास टू है, ठीक है। यहाँ सिर्फ प्लस वाली टर्म हम लेके चलेंगे, ठीक है, तो क्या हो जाएगा यहाँ से एक सॉल्यूशन क्या निकल के आएगा कि minus of C two, C two common out ले लीजिए, ठीक है, जब सी टू कॉमन आउट ले लेंगे तो ये हो जाएगा C two divided by two, यहाँ बचेगा माइनस वन ठीक है, प्लस माइनस, प्लस वाला ही ले रहा हूँ मैं, माइनस वाला को यहीं छोड़ के जा रहा हूँ, प्लस, और ये बन गया under root one minus four C one by C two, ठीक है, ओके। तो मैं लिख सकता हूँ कि सी ऑफ ए बी जो है वो किसके बराबर हो जाएगा, सी टू बाई टू, इसको मैं लिख सकता हूँ under root one minus four C one by C two और माइनस में यहाँ पे हो जाएगा वन, ठीक है। B square minus four A C, C क्या है, नेगेटिव है भाई, तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा यहाँ पे, सॉरी ये वाली प्लस बन जाएगा, ठीक है, और ये वाली टर्म बन जाएगी प्लस, तो ये हो जाएगा मेरे पास प्लस। तो ए और बी के बीच में जो रिजल्टेंट capacitance है वो रहने वाला है कुछ इस टाइप से। कब? जब इनफाइनाइट नंबर ऑफ capacitance हमारे पास कनेक्टेड हो, उस केस में अगर हमें निकालना हो तो कुछ इस टाइप से हम यहाँ पे capacitance ऑफ the capacitor निकाल सकते हैं भाई, ठीक है, ओके। नेक्स्ट, इस टाइप के न्यूमेरिकल आप कर लोगे, हो जाएगा। अब इसी टाइप का है नेक्स्ट, मैं तो उसको थोड़ा सा स्किप कर रहा हूँ। अब मैं बात कर रहा हूँ कि जब बैटरी जो हमारे पास कनेक्टेड होती है capacitance से, अगर एक से ज़्यादा बैटरी सेल्स हमारे पास कनेक्टेड हो तो उस केस में बैटरी की वजह से capacitance ऑफ the capacitor पे क्या इफेक्ट पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ नेक्स्ट टाइप है when more than one cell connected, ठीक है, जब एक से ज़्यादा बैटरीज जो हैं वो capacitor के साथ कनेक्टेड हो तो क्या होगा हमारे पास। तो हमने मान लिया कोई इस तरह का फिगर है मेरे पास कि एक capacitor है ये और इसके साथ एक बैटरी जुड़ी हुई है यहाँ पे, और एक बैटरी मैंने जोड़ दी यहाँ पे, और एक capacitor जुड़ा हुआ है यहाँ, ठीक है। ये capacitor मैंने मान लिया सी वन है और ये है सी टू। इस बैटरी का वोल्टेज मैंने मान लिया ई वन है और इसका है ई टू। तो रिजल्टेंट जो हमारे पास वोल्टेज रहने वाला है वो दोनों बैटरी के डिफरेंस के बराबर रहेगा। तो इसका इक्विवेलेंट जो हमारे पास बनेगा फिगर, तो हम कुछ इस टाइप से बना सकते हैं कि ये तो हो गया सी वन और ये हो गया मेरे पास सी टू, ठीक है। और यहाँ पे जो बैटरी कनेक्टेड है उसका जो ई एम एफ रहने वाला है वोल्टेज, वो रहने वाला है जो ज़्यादा वोल्टेज है जिस बैटरी का उसमें से और कम वाले को सब्ट्रैक्ट कर, मान लेते हैं E one minus E two.
ठीक है, तो potential drop across the capacitor अगर निकालना हो तो पोटेंशियल C1 और C2 के कॉरस्पॉन्डिंग अलग अलग होगा। तो पोटेंशियल डिफरेंस दोनों capacitor किस तरह से कनेक्टेड है अभी यहाँ पे सीरीज में है, तो सीरीज में है तो वन बाई होकर के जुड़ने चाहिए। ठीक है, तो potential difference across C1 अगर आपसे पूछे तो क्या हो जाएगा, यहाँ से दूसरा जो capacitor है C2 divided by C1 plus C two और मल्टीप्लाई बाई पोटेंशियल, पोटेंशियल कितना है E one minus of E two, ये हो जाएगा potential difference across the capacitor C one. इसी तरह से अगर आपसे पूछे कि potential difference across capacitance C two वो कितना रहने वाला है, तो यहाँ पे दूसरा capacitor है हमारे पास सी वन, तो ये हो जाएगा C one plus C two और पोटेंशियल कितना है ई वन माइनस ई, तो ये हो जाएगा potential draw difference across the capacitor C two और ये हो जाएगा potential difference across the capacitor C one. इस तरह से हम यहाँ पे निकाल सकते हैं भाई। ठीक है, नेक्स्ट बात कर लेते हैं, आगे चलते हैं। हमारे पास एक ड्रम यहाँ पे गिवन है, ये कोई पॉइंट है ई, यहाँ पे एक है capacitor C1, यहाँ पे एक बैटरी कनेक्टेड है का पोटेंशियल है ई, यहाँ पे एक और capacitor है सी और इस पॉइंट पे है बी, ये पॉइंट है ए। ठीक है, अब हमें जो है वो कहा गया है कि जो ए और बी पॉइंट है उन दोनों के बीच का जो पोटेंशियल डिफरेंस है वो दे रखा है वी। ठीक है, क्या कह रहा है, the potential difference between point A and point B is कितना है वी। ठीक है, ये पोटेंशियल डिफरेंस है पॉइंट ए और पॉइंट बी के। तो देखो इस फिगर को हम कैसे लिख सकते हैं, यहाँ पे मैं इसका पोटेंशियल लिख सकता हूँ कि ये इस तरह से कोई पोटेंशियल we यहाँ पे कनेक्टेड है। ठीक है, we potential है तो यानी कि we potential difference है, तो मतलब वी वोल्टेज इसके साथ बैटरी कनेक्टेड हो सकती है। और जब इसको रीअरेंज करेंगे तो इस फिगर को मैं कुछ इस टाइप से बना सकता हूँ कि एक बैटरी बना दी मैंने यहाँ पे, वो क्या है E माइनस we, है ना। और नीचे जो दो capacitor है मेरे पास, तो दो capacitor हैं वो उनको किस तरह से जोड़ सकते हैं हम, एक capacitor हो गया सी वन और एक capacitor हो गया मेरे पास सी टू, ठीक है ना। तो इस तरह से हम यहाँ से इसको कैलकुलेट कर सकते हैं, वे डायरेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो ये था, ये तो थे न्यूमेरिकल बेस्ड ऑन किसके बेस पे हमारे पास, ग्रुपिंग ऑफ capacitor. कब, जब capacitor के अंदर डाइलेक्ट्रिक नहीं भरा गया हो, है ना। अब हमने क्या किया था, पहले निकाला था, पहले ग्रुपिंग ऑफ capacitor किया और फिर हमने उसके अंदर कोई डाइलेक्ट्रिक डाल दिया था जिसका डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट के था। तो अब डाइलेक्ट्रिक हमने डाल के देखा था तो डाइलेक्ट्रिक के बेस न्यूमेरिकल भी हमसे पू-, हमसे पूछ सकता है। तो अब हम क्या करेंगे, जो हमारे पास capacitor है उस capacitor के अंदर क्या करेंगे, अब हम डाइलेक्ट्रिक और ऐड करके देखते हैं भाई, ठीक है। Grouping of capacitor with dielectric, अब हम उसके अंदर डाइलेक्ट्रिक और ऐड कर देंगे। तो एक बार क्या करेंगे, capacitor के अंदर डाइलेक्ट्रिक डाल करके और उसको सीरीज में ऐड करने की कोशिश करेंगे कि, कि क्या रिजल्टेंट निकल के आता है। फिर हम उसको पैरेलल में जोड़ने की कोशिश करेंगे। फिर सीरीज और पैरेलल सारे कॉम्बिनेशन को एक साथ चेक करके देखते हैं कि रिजल्टेंट capacitance क्या निकल के आता है, ठीक है। तो देखते हैं भाई क्या कर रहा हूं मैं, grouping of capacitor, grouping of capacitor with dielectric, ठीक है। इसके अंदर डाइलेक्ट्रिक भर देते हैं और फिर देखते हैं क्या होता है। तो पहला केस है मेरे पास, पहले केस में मैं क्या कर रहा हूँ, पहले केस के अंदर, पहले केस में मैं देख रहा हूँ two capacitor are connected in series. पहले केस में दो capacitor हैं, उनको मैं सीरीज में जोड़ता हूँ, कनेक्टेड इन, ठीक है, सीरीज में जोड़ दिया। तो डाइलेक्ट्रिक भर के और फिर उनको सीरीज में जोड़ते हैं, तो एक capacitor ये हो गया और एक capacitor ये हो गया, ठीक है, ओके। तो अब देखते हैं क्या किया हमने कि मान लेते हैं ये एक capacitor है हमारे पास, एक ही capacitor था ये टोटल, ठीक है, यहाँ से और यहाँ तक एक capacitor था जिसकी थिकनेस है डी और एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन है मेरे पास ए। अब इसके दो पार्ट्स में डिवाइड कर दिया मैंने, आधे एरिया में तो एक डाइलेक्ट्रिक ऐड कर दिया जिसकी डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट है के वन, और इस वाले हिस्से में मैंने एक और डाइलेक्ट्रिक ऐड कर दिया जिसका डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट है के टू, ठीक है? तो ये मान मेरे पास वन हो गया। अब इसकी जो डिस्टेंस ऑफ़ सेपरेशन हो गया, थिकनेस विड्थ होगी वो डी बाई टू और इसकी भी डी बाई टू, ठीक है ना? दोनों को हाफ़ हाफ़ में तोड़ दिया हमने। तो पहले वाले के केस में देखो, जब हम डाइलेक्ट्रिक ऐड करते हैं तो capacitance होता है के टाइम्स ऑफ़ क्या होता है? Epsilon naught A divided by D, ऐसा कुछ होता है। अब के तो अब पहले वाले की केस में अगर बात करें जो हाफ़ पोर्शन है उसका डाइलेक्ट्रिक जो capacitance रहने वाला है वो क्या रहेगा? K one epsilon naught A, area of cross section तो उतना ही रहेगा, डी हो गया डी बाई टू। दूसरे वाले का capacitance का क्या हो जाएगा? K two epsilon naught A divided by D by two, है ना, यही बन जाएगा। अब रिजल्टेंट capacitance क्या हो जाएगा? दोनों के दोनों सीरीज में कनेक्टेड हैं तो रिजल्टेंट capacitance क्या होता है? इस तरह से कुछ जुड़ता है, वन बाई सी वन और वन बाई सी टू। अब सी वन सी टू की जगह वैल्यूज पुट कर दीजिए, तो वन बाई सी वन किसके बराबर है? K one epsilon naught A और डी बाई टू चला जाएगा ऊपर, प्लस दूसरा वाला क्या है? K two epsilon naught A और डी बाई टू चला जाएगा कहाँ? ऊपर चला जाएगा। इसी तरह से बनेगा ना। तो ये आ गया हमारे पास capacitance. अब इनको ऐड कर सकते हैं, epsilon naught A by D by two, epsilon naught A epsilon naught A दोनों में एलसीएम में है, ये के वन के टू है, डी बाई टू भी इधर है, ये डी बाई टू भी कॉमन है, ये भी कॉमन है, ये भी कॉमन है, ये भी कॉमन है, सिर्फ के वन के टू बनेगा, है ना। तो यानी कि ये टू भी नीचे आ सकता है, ये टू भी हम नीचे लेके आ सकते हैं। मैं इसको लिख सकता हूँ एक बार फिर से, क्या कि डी और K one two epsilon naught A, और मैं इसको भी लिख सकता हूँ D K two two epsilon naught A, है ना। एलसीएम लेंगे तो एलसीएम में क्या बन जाएगा? K one K two two epsilon naught A, यहाँ पर क्या बन जाएगा? के वन है तो ये बन गया के टू और ये बन गया हमारे पास के वन और ये चला जाएगा डी, ठीक है। तो रिजल्टेंट क्या बन जाएगा मेरे पास? रिजल्टेंट ये किसके बराबर है? वन बाई सी के बराबर था, है ना। तो सी क्या हो जाएगा? सी जब मैं इसको लिखूंगा तो सी बनेगा मेरे पास।
सी क्या हो जाएगा, इसका उल्टा कर देंगे, है ना, तो सी हो जाएगा twice of K one K two divided by K one plus K two, और ये क्या हो जाएगा epsilon naught A divided by, ठीक है, ये हो जाएगा capacitance of a capacitor. कब है, जब दोनों दो capacitor, मान लो एक को हमने दो इक्वल पार्ट्स में तोड़ के और दोनों हिस्सों में अलग-अलग टाइप का डाइलेक्ट्रिक भर दिया, जिनका डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट क्या है मेरे पास, के वन और के टू है, यानी कि दो अलग-अलग डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट वाले capacitor एक दूसरे के साथ जब सीरीज में कनेक्टेड होंगे तो उस केस में हमारे पास जो रिजल्टेंट capacitance आने वाली है वो capacitance क्या रहेगी, वो यहाँ पे हमने देखा है। ठीक है, एक बार फिर से देख सकते हो इसको। ठीक है, देख लो अच्छे से। एक capacitor था जिसकी थिकनेस हमारे पास डी थी, उसको हमने दो पार्ट्स में डिवाइड कर दिया, डी बाई टू और डी बाई टू थिकनेस के साथ, है ना, और फिर दोनों में अलग-अलग डाइलेक्ट्रिक भर दिया, एक का कांस्टेंट है के वन, एक का है के टू, दोनों को ऐड कर दिया तो ये डी बाई टू इसकी थिकनेस हो गई, है ना। तो यहाँ से दोनों की capacitance निकाल ली और फिर हमने डायरेक्ट फॉर्मूला लगा दिया जो capacitance parallel plate capacitor को जोड़ता है डायरेक्ट, कोई ज़्यादा दिक्कत वाली बात है नहीं, है ना। अब क्या करेंगे, ये तो सीरीज में कनेक्टेड थे, अब इनको दूसरी साइड से तोड़ते हैं, ठीक है, पैरेलल में। क्या केस आ जाएगा, सेकंड केस, सेकंड केस की बात कर लेता हूँ मैं। सेकंड केस आ गया मेरे पास, when two capacitor are connected in parallel, and two capacitor connected in parallel, जब इनको पैरेलल से तोड़े तब, तो ये capacitor है मेरे पास, डी क्या है डिस्टेंस ऑफ सेपरेशन दोनों प्लेट के बीच का, ए क्या है एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन। पहले हमने इस तरह से तोड़ा था, अब क्या करेंगे इसको, अब दूसरी साइड से ब्रेक कर देते हैं ना, डाइलेक्ट्रिक जो है वो इस साइड से तोड़ के और अब ऊपर वाले में अलग भर देते हैं डाइलेक्ट्रिक, नीचे वाले में अलग भर देते हैं। यहाँ पे जो ऊपर वाला हिस्सा है उसमें अलग डाइलेक्ट्रिक भर देंगे, नीचे वाले हिस्से में अलग डाइलेक्ट्रिक भर देते हैं, है ना। इस टाइप से कुछ करके देखते हैं क्या निकल के आता है, क्या पता कुछ अलग हो जाए। हम्म, अलग तो होगा ही भाई। ये के वन हो गया और इसका मैंने डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट मान लिया के टू। तो अब देखो ऊपर वाले हिस्से का area of cross section change हो जाएगा ए बाई टू और नीचे वाले हिस्से का एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन भी चेंज हो जाएगा ए बाई टू। डी दोनों का सेम रहेगा यहाँ पे, ठीक है। तो capacitance क्या हो जाएगा, सी वन अगर बात करूँ तो वो किसके बराबर होता है, के times of epsilon naught A, तो के क्या हो जाएगा K one, epsilon naught A, A की जगह क्या हो जाएगा ए बाई टू और डिवाइडेड बाई डी।
सी टू क्या हो जाएगा? K two epsilon naught A by two divided by D, ऐसा बनेगा। अब दोनों कैसे कनेक्टेड हैं? पैरेलल में। और पैरेलल के अंदर हमारे पास जो रिजल्टेंट capacitance होती है वो कैसी होती है कि रिजल्टेंट जो सी होता है वो क्या होता है, C one plus C two के बराबर होता है। तो सी वन हो गया हमारे पास K one epsilon naught A by two that is D, और प्लस हो गया K two epsilon naught A by two divided by D. ठीक है, ये बन जाएगा। कॉमन आउट है, के वन प्लस के टू को छोड़ के सब कॉमन आउट है, है ना। तो क्या बन जाएगा मेरे पास, यहाँ से epsilon naught A divided by two D और यहाँ से बन गया के वन प्लस के। तो ये हो जाएगा रिजल्टेंट capacitance इन कब, जब तो हमारे पास डायलेक्ट अलग अलग टाइप के डायलेक्ट्रिक से भरे हुए capacitance है वो कैसे जुड़े हुए हों, पैरेलल के अंदर कनेक्टेड हों। उस केस में हमारे पास जो रिजल्टेंट डायलेक्ट्रिक निकल के capacitance निकल के आएगी capacitor की, वो कुछ इस टाइप से निकल के आएगी, है ना। अब नेक्स्ट बात करते हैं कि हम अलग अलग टाइप के capacitor ले लेते हैं कि एक के साथ दूसरे को तो सीरीज में जोड़ दिया, फिर उन दोनों के साथ किसी और को पैरेलल में भी जोड़ देंगे, यानी कि सीरीज और पैरेलल तीनों ही कॉम्बिनेशन यहाँ पे निकल के आएँगे। ठीक है, तो क्या कर रहा हूँ मैं यहाँ पे देखो, थर्ड टाइप लेके चल रहा हूँ। थर्ड जो टाइप है मेरे पास वो का, क्या कर रहे हैं, series as well as parallel combination. ठीक है, सीरीज भी है और पैरेलल भी है, दोनों टाइप के कॉम्बिनेशन यहाँ पे है। तो मैं यहाँ पे दोनों टाइप के कॉम्बिनेशन एक बार आपके सामने बना देता हूँ किस टाइप से बन सकते हैं। देखो ये हमारे पास एक पहले जो capacitor था ना वो था जिसका एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन ये है मेरे पास ए। अब इसको दो हाफ भागों में तोड़ दिया तो ये बन गया ए बाई टू और ये भी बन गया ए बाई टू। इसका डिस्टेंस ऑफ सेपरेशन है डी, है ना। तो नीचे वाले हिस्से को ले लो या ऊपर वाले को ले लो, इसको डी को भी तोड़ दिया मैंने, तो ये भी बन गया डी बाई टू और ये भी बन गया डी बाई टू। ठीक है, अब इसमें पैरेलल कॉम्बिनेशन भी है, सीरीज कॉम्बिनेशन भी है। ठीक है, तो मैंने ले लिया कि इसका डायलेक्ट्रिक कांस्टेंट है के वन, इसका मैंने ले लिया के टू, इसका मैंने ले लिया के थ्री। इस टाइप से ये फिल है। ठीक है, ये डायलेक्ट्रिक भरा हुआ है यहाँ पे, ये अलग टाइप का डाइलेक्ट्रिक भरा हुआ है, इसमें थोड़ा अलग का इसका डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट है के थ्री, ठीक है। अब सभी की पहले capacitance निकाल लेते हैं, तो इस वाले की capacitance निकालते हैं पहले सी वन। तो सी वन capacitance कितनी हो जाएगी भाई, देखो सी वन क्या होता है, के मतलब dielectric constant K one, epsilon naught A, A कितना हो गया इसका ए बाई टू, और डी कितना है, डी हमारे पास डी ही है, तो ये हो जाएगा पहले वाले का capacitance. दूसरे वाले की रीजन की capacitance निकालते हैं इसकी, इसकी निकालेंगे तो देखो इसका हो गया capacitance K two epsilon naught, area हो गया ए बाई टू, और डी भी दो इक्वल पार्ट्स में टूट गया, ये हो गया डी बाई टू, ठीक है, ये हो गया सेकंड। और थर्ड की बात करें तो ये भी कुछ इस टाइप का आएगा, K three epsilon naught A by two, और डी जो है वो भी हाफ हो जाएगा, है ना, तो ये हो गया थर्ड। अब इस टाइप से ये कनेक्टेड हैं। अब इनका रिजल्टेंट भी निकाल सकते हो। रिजल्टेंट कैसे निकालेंगे, पहले आप नीचे वाले जो है के टू के थ्री उन दोनों का निकाल लो, क्योंकि के टू और के थ्री क्या है, एक दूसरे के साथ किस तरह से कनेक्टेड हैं, सीरीज में कनेक्टेड है। तो सीरीज में कनेक्टेड है तो वो वन बाई होकर के जुड़ेंगे, ठीक है, और उनके साथ में जो के वन है वो पैरेलल में है, वो डायरेक्ट जुड़ जाएगा। तो हम इसका रिजल्टेंट जो capacitance है वो कुछ इस टाइप से लिख सकते हैं कि रिजल्टेंट जो रहने वाला है वो क्या रहेगा, K C one C two C three का इक्विवेलेंट, यानी कि one by C one plus one by C two, और इसके साथ में सी थ्री को सी वन को डायरेक्ट जोड़, ये रहने वाला है, ठीक है। और वन बाई सी वन कितना हो जाएगा, सी वन की वैल्यू है मेरे पास क्या, सी वन की वैल्यू क्या आई थी भाई, K one epsilon naught A by two D, तो ये हो जाएगा one by K one epsilon naught A divided by two D plus C two कितना आया है मेरे पास, K two epsilon naught A by two D by two, है ना, ये आ गया। और plus C three direct K three epsilon naught A by two और डी बाई टू, ये रिजल्टेंट निकल के आया था। तो पहले इन दोनों को सोल्व कर लेते हैं, इन दोनों को सोल्व करके देखते हैं क्या हो जाएगा यहाँ से। Epsilon naught A two D, epsilon naught A two D, यहाँ मैं लिख रहा हूँ टू डी ऊपर चला गया, ये हो गया K one epsilon naught A plus ये क्या हो जाएगा, डी बाई टू है और ए बाई टू, यानी कि टू डी तो ऊपर चला जाएगा और ये डू टू जो है वो इनके साथ हो जाएगा के टू एप्सिलॉन नॉट ए।
ठीक है। Epsilon naught two D by epsilon naught A, two D by epsilon naught A common हो गया, प्लस इसको मैं एक बार ऐसे ही लिखता हूँ, ए ये टू ऊपर चला गया, ये टू नीचे आ गया, डी वाला, ये दोनों कैंसिल आउट हो गए, है ना। तो ये बन गया। अब two D by epsilon naught A common हो गया, ये बन गया वन बाई के वन और ये बन गया twice of K two, plus ये हो गया K three epsilon naught A divided by, यहाँ से क्या बन रहा है देखो, two D by epsilon naught A क्या बन जाएगा, twice of K two plus K one, twice of K one K two plus K three epsilon naught A divided by D. Epsilon naught A by D यहाँ भी है, ये अलग है, है ना, ये डी बाई एप्सिलॉन नॉट है, यहाँ पे epsilon naught A by D है, नहीं थोड़ा सा गड़बड़ है देखो, यहाँ पे जो इन दोनों का रिजल्टेंट है वो वन बाई सी के बराबर ही आएगा, यानी कि ये जो रिजल्टेंट है ये वन बाई सी के बराबर है और इसका सी निकालेंगे तो ये उल्टा हो जाएगा। तो रिजल्टेंट जब इसके साथ में ऐड करेंगे, ये वाला तो अलग ही है, इसके साथ जब इसको ऐड करेंगे तो इसको थोड़ा उल्टा करेंगे फिर उसके बाद ऐड होगा ये, है ना। तो रिजल्टेंट क्या बन जाएगा मेरे पास, ये बन जाएगा यहाँ से epsilon naught A divided by two D और twice of K one K two divide by divided by क्या बनेगा, twice of K two plus K one. अब ये ऐड होगा इसके साथ K three epsilon naught A divided by A, epsilon naught A by D यहाँ पे है, यहाँ भी है, तो ये कॉमन आउट ले लो, epsilon naught A by D, यहाँ पे ये टू इसके साथ और अंदर चला जाएगा एक बार मल्टीप्लाई में, या कह सकते हैं इस टू से ये टू कैंसिल आउट हो जाएगा, तो यहाँ पे बच गया K one K two twice of K two plus K one और प्लस यहाँ पे बच गया मेरे पास के थ्री। ठीक है, सिर्फ इतना करके छोड़ दो या थोड़ा और आगे इसको सोल्व करना चाहो तो आपकी मर्जी है, यहाँ से और आगे भी सोल्व। ये टू जो है वो यहाँ पे ठीक है, ये इस टाइप से यहाँ से हो जाएगा। तो ये वाले टर्म्स यहाँ पे निकल के आएँगे। ये वाला लास्ट रिजल्टेंट हो जाएगा capacitance ऑफ द capacitor, जब ये सीरीज और पैरेलल दोनों टाइप के कॉम्बिनेशन में हमारे पास होते हैं तब। तो इस टाइप से हम यहाँ पे series combination, parallel combination, series और पैरेलल सभी टाइप के कॉम्बिनेशन यहाँ से इस टाइप से कैलकुलेट कर सकते हैं भाई। ठीक है, तो capacitance ऑफ द capacitor की जो हमारे संबंधित थे न्यूमेरिकल, वो हमने सभी टाइप, लगभग सभी टाइप यहाँ पे सोल्व कर दिए हैं। ठीक है, आपके IIT-JEE, NEET या पीएमटी के जितने भी एग्जाम्स होने वाले हैं लगभग इन्हीं फार्मूला बेस सारे के सारे क्वेश्चन यहाँ पे आने वाले हैं और काफ़ी इंपॉर्टेंट ये टॉपिक यहाँ पे रहने वाला है। अगर इससे संबंधित अगर कोई भी प्रॉब्लम आती है, कोई दिक्कत आती है तो आप कमेंट सेक्शन में डालिए, हम उसको सोल्व करने की कोशिश करेंगे भाई। ठीक है, आज का लेक्चर यहीं पे समाप्त करते हैं। नेक्स्ट देखते हैं कौन सा टॉपिक लेके आते हैं हम।